तीस घंटे तक बच्चे को जन्म देते हुए तड़पी थी मुमताज, ऐसी थी मौत की रात। दोस्तों, शाहजहां और मुमताज के बहुत ही गहरे राज हम आपके साथ साझा करने जा रहे हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर comment जरूर करिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हमारा साथ देने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद। चलिए स्टोरी पर चलते हैं। आगरा। शाहजहां ने जिस मुमताज की याद में दुनिया का अजूबा ताजमहल बनवा दिया, उसकी मौत बेहद दर्दनाक थी। तीस घंटे तक चौदहवें बच्चे की प्रसव पीड़ा से जूझने के बाद 17 जून 1631 की सुबह उसने तड़पते हुए प्राण त्यागे थे। इतिहासकार अब्दुल हमीद लाहौर और आमिर सालेह ने इस मार्मिक घटना को बादशाहनामा में दर्ज किया है। फुल टाइम प्रेगनेंसी में मुमताज ने किया था सात सौ सतासी किलोमीटर ट्रैवल। ताजमहल या ममी महल के लेखक अफसर अहमद ने अपनी किताब में उन दर्दनाक पलों का वर्णन किया है। इतिहासकारों के अनुसार शाहजहां मुमताज से बेहद प्यार करता था। वह मुमताज को छोड़कर दूर जाना नहीं चाहता था। डेक्कन साउथ इंडिया में खान जहां लोदी के विद्रोह को काबू करने के लिए शाहजहां को बुरहानपुर जाना था। तब मुमताज गर्भवती थीं। मुमताज की फुल टाइम प्रेगनेंसी के बावजूद शाहजहां उसे आगरा से सात सौ सतासी किलोमीटर दूर धौलपुर, ग्वालियर, मारवाड़, सिरोंज, हंदिया होता हुआ बुरहानपुर ले गया। यहाँ सैनिक अभियान चल रहा था। लंबी यात्रा की वजह से मुमताज बेहद बुरी तरह थक गई थी और इसका असर उसके गर्भ पर पड़ा। मुमताज को दिक्कत शुरू होने लगी। 16 जून 1631 की रात मुमताज को प्रसव पीड़ा बढ़ गई। यह इस्लामी जी कदरा महीने की 17 तारीख थी। शाहजहां बना रहा था विद्रोह को खत्म करने की रणनीति। मुमताज प्रसव पीड़ा से तड़प रही थी। उस वक्त शाहजहां डेक्कन के विद्रोह को खत्म करने के बाद की रणनीति बना रहा था। उसे मुमताज की खराब हालत की सूचना मिली। इस दौरान वह मुमताज के पास नहीं गया। उसने दाइयों को भेजने के निर्देश दिए। मुमताज मंगलवार की सुबह से बुधवार की आधी रात तक दर्द से बुरी तरह परेशान रही। शाही हकीम वजीर खान उनके पास मौजूद था। वह पहले भी प्रसव के दौरान रह चुका था। तीस घंटे की लंबी जद्दोजहद के बाद मुमताज के आधी रात को एक बेटी गौहर आरा पैदा हुई, लेकिन मुमताज बेहाल थी। बच्ची की जन्म के बाद मुमताज बुरी तरह कांपने लगी और उसकी पिंडलियां ठंडी पड़ने लगी।
दायें और हकीम मुमताज के शरीर से हो रहे अत्यधिक रक्तस्राव को नहीं रोक सके। वह तड़प रही थी। इधर शाहजहां को ने अपने कमरे से कई संदेशवाहक भेजे, लेकिन कोई लौटकर नहीं आया। रात काफी हो चुकी थी। आधी रात से प्यादा का वक्त हो चुका था। शाहजहां ने खुद हरम में जाने का फैसला किया। तभी उसके पास संदेश आया, बेगम ठीक हैं, लेकिन काफी थकी हुई हैं। बच्ची को जन्म देने के बाद मुमताज गहरी नींद में चली गई हैं, उन्हें परेशान न किया जाए। शाहजहां इसके बाद सोने के लिए अपने कमरे के अंदर चला गया। वह सोने ही वाला था, तभी उसकी बेटी जहां आरा वहां पहुंची। आखिरी वक्त पर मुमताज ने शाहजहां को बुलवाया। इसी दौरान तड़प रही मुमताज ने अपनी बेटी जहां आरा को पिता शाहजहां के पास बुलाने को भेजा। जब शाहजहां हरम पहुंचा तो वहां उसने मुमताज को हकीमों से घिरा हुआ पाया। मुमताज छटपटा रही थी, वह मौत के करीब थी। शाहजहां के पहुंचते ही शाही हकीम को छोड़कर तमाम लोग कमरे से बाहर चले गए। बादशाह की आवाज़ सुनकर मुमताज अपनी आंखें खोली। मुमताज की आंखों में आंसू भरे हुए थे। शाहजहां मुमताज के सिर के पास बैठ गया। मौत से पहले शाहजहां से लिए दो वादे। मुमताज ने आखिरी वक्त पर शाहजहां से दो वादे लिए। पहला वादा शादी न करने को लेकर था, जबकि दूसरा वादा एक ऐसा मकबरा बनवाने का था जो अनोखा हो। इसके कुछ देर बाद सुबह होने से थोड़ी देर पहले मुमताज के प्राण निकल गए। मुगल इतिहासकार अब्दुल हमीद लाहौर ने बादशाहनामा में लिखा है, रानी की चालीसवें साल में मौत हो गई। उनके चौदह बच्चे, आठ लड़के और छह लड़कियों थे। मौत के बाद रुई के पांच कपड़ों में लपेटा गया शव। मुमताज की देखभाल करने वाली सती उन निसा ने उसके मृत शरीर को रुई के पांच कपड़ों में लपेट दिया। इस्लामिक हिदायतों के बावजूद उसकी मौत पर महिलाएं बुरी तरह रो रो कर शोक जताती रहीं। मुमताज की मौत से बादशाही नहीं पूरा बुरहानपुर गमगीन हो गया था। किले की दीवारें औरतों के रोने की आवाज के भरभरा उठी। मुमताज के शव को ताप्ती नदी के किनारे जैनाबाग में जमानती तौर अस्थायी पर दफन कर दिया गया। मौत के बारह साल बाद शव को आगरा के निर्माणाधीन ताजमहल में दफन किया गया।